जय सनातन धर्म की। प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दर्शकों, आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है और महत्वपूर्ण इसलिए है कि भविष्य में मेरा ये वीडियो आपको इस बात की याद दिलाएगा कि जो बात मैं आज कह रहा हूँ वो कैसे भविष्य में अक्षर अक्षर सत्य साबित हो रही है। और इसके बाद आप बहुत सारे और चैनलों पर वीडियो बनते हुए भी आप देख सकते हैं, क्योंकि कुछ बात ही ऐसी है कि जिसे हर व्यक्ति अपने अपने तरीके से पेश करने की कोशिश तो जरूर करेगा, क्योंकि कुछ कॉपी पेस्ट करने वाले अपनी हरकतों से बाज कभी आते नहीं हैं। इसीलिए जो मैं कह रहा हूं बहुत तथ्यों के आधार पर कह रहा हूं और क्या होने वाला है एक एक शब्द और उसका मतलब आपको वही लेना है जो मैं कहने जा रहा हूं। दर्शकों, 2024 और 2025 का साल पूरी दुनिया के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है और महत्वपूर्ण इसलिए रहने वाला है कि 2023 से 2025 के मध्य में जो दुनिया में बदलाव आएंगे वो अपने आप में बहुत बड़े होंगे और बड़े इसलिए होंगे कि इन बदलाव के अंदर हम दुनिया के अंदर बहुत सारी ऐसी चीजों को होता हुआ देखेंगे जिन्हें शायद नहीं होना चाहिए। लेकिन एक बात मैं आपको यहां पर और बताता हूं, 2023 के अंदर जिन परिस्थितियों ने जन्म लिया है, 2024 के अंदर वो परिस्थितियां अपना मूर्त रूप यानी प्रैक्टिकल हम लोगों के सामने आएगी और 2025 में उसका एक विकराल रूप हमको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये समय ही ऐसा है। ऐसे में भारत भी 2024 के अप्रैल से दिसंबर 2025 तक ऐसी परिस्थितियों का सामना करेगा जो भारत के लिए ठीक नहीं है। अब ये बात मैं आपको अपने कई वीडियो में पहले भी बता चुका हूं। आज इस वीडियो में उसको रिपीट करने का कारण क्या है, अब महत्वपूर्ण बात मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। दर्शकों, राम मंदिर के निर्माण के साथ में एक ऐसा प्रचार भी किया जा रहा है कि यह मुहूर्त का समय शुभ नहीं है और शंकराचार्यों के माध्यम से बात हम तक आ रही है। यह समय शुभ नहीं है, अशुभ समय में यदि स्थापना की जाती है तो वहां पर पिशाच और न जाने कैसी गलत शक्तियां वहां पर विराजमान हो जाती हैं, बहुत गलत होगा। ऐसी कई बातें आप लोगों ने सुनी भी होगी।
लेकिन जब अप्रैल के बाद स्थितियाँ बिगड़ेंगी, वो भारत के अंदर भी बिगड़ेंगी, लेकिन उसका कारण मैंने आपको पहले बताया कि पूरे ब्रह्मांड के अंदर परिवर्तन होने वाला है, ऐसी विषम परिस्थितियों का जन्म होने वाला है, युग परिवर्तन की स्थापना होने वाली है, तो ये सब चीजें तो होंगी ही होंगी। लेकिन दुष्ट प्रवृत्ति के लोग और गलत इरादे के लोग इस राम मंदिर के निर्माण से संबंधित इस मुहूर्त का आने वाले भविष्य के अंदर एक दुष्प्रचार के रूप में इसका इस्तेमाल करेंगे। कहेंगे, देखिए हमने कहा था ये समय शुभ नहीं है, इस समय पर मूर्ति की स्थापना नहीं होनी चाहिए, प्राण प्रतिष्ठा नहीं होनी चाहिए। अब देखिए गलत समय पर यह काम किया गया, इसलिए देखिए अब भारत के अंदर अब ऐसी परिस्थितियाँ पैदा हो गई हैं, ये समस्याएँ आ रही हैं, इस तरह की स्थितियाँ बन रही हैं। लोगों को भड़काने का काम किया जाएगा, गुमराह करने का काम किया जाएगा, लोगों की जो आस्था बनी है भगवान राम के प्रति उसको खंडित करने का प्रयास किया जाएगा। और ऐसे में जब आप दोनों घटनाओं को मिला के देखेंगे, हाँ बात तो ठीक है, राम मंदिर के निर्माण के बाद में ही ये सब कुछ होने लगा है, अभी तो दो तीन महीने हुए हैं, परिस्थितियाँ बिगड़ना शुरू हो गई है, और कह भी कौन रहा है, इतने बड़े धर्मगुरु कह रहे हैं, तो बात तो ठीक होगी। ऐसे विचार भी आप लोगों के मन में आएँगे। इसीलिए घटना घटित होने के कई महीनों पहले इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के सामने बात रख रहा हूँ कि उस समय पर जब ऐसा दुष्प्रचार होगा तो आपको यह समझ लेना है कि ऐसा तो होना ही होना था, क्योंकि अप्रैल 24 से लेकर दिसंबर 25 तक भारत भी विषम परिस्थितियों का सामना करेगा, यह बात निश्चित है। ऐसे में भगवान राम की ये जो मूर्ति की स्थापना है, मंदिर निर्माण की स्थापना है, ये जो होने जा रहा है, हकीकत ये है, ये हमारी रक्षा करेगा। धर्म की स्थापना होने जा रही है और धर्म की स्थापना कभी भी किसी का अहित नहीं करती है। ये हमारे आने वाले समय के अंदर उस सनातन को पूरे विश्व में फैलाने का काम करेगा ये मंदिर का निर्माण। और ये बात भी आप आने वाले समय के अंदर सत्य होता हुआ पाएँगे। पूरी दुनिया के अंदर सनातन को स्वीकार करने की एक होड़ मचेगी। ये बात मैं आपको लगभग तीन चार साल पहले अपने वीडियो के माध्यम से कह चुका हूँ कि आने वाले समय के अंदर सनातन को स्वीकार करने वालों की होड़ मचेगी और आप वर्तमान में इस राम मंदिर के निर्माण के साथ दुनिया के अंदर एक ऐसी ही होड़ को आता हुआ देख रहे हैं। ऐसे में राम मंदिर निर्माण की ये जो तिथि है, इसको शुभ और अशुभ मुहूर्त में जो लोग कैलकुलेट कर रहे हैं, यही लोग आने वाले समय के अंदर उस विषम परिस्थिति में जिसका आना निश्चित है भारत के लिए भी, क्योंकि जब विश्व में बदलाव होगा तो उससे भारत भी अछूता नहीं रहेगा। उस समय पर इसी सनातन को, इसी धर्म की स्थापना को, इसी मंदिर निर्माण की इस पवित्र तिथि को लेकर के लोग दुष्प्रचार करके लोगों को गुमराह करने का काम करेंगे और उस समय ये वीडियो आपकी मदद करेगा। बहुत पहले, कई महीनों पहले भविष्य में होने वाली घटना के संदर्भ में आपको एक सटीक आकलन दे रहा हूँ। कोई शब्द इधर उधर का नहीं है, हर चीज मैंने यहाँ रखी है। कुछ लोग गलत इरादे से इस वीडियो के कंटेंट को कॉपी पेस्ट करके डराने का प्रयास भी करेंगे आने वाले समय के अंदर, लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है, जो सत्य है वो मैंने आप लोगों के सामने रखा है और इस सत्य को हमें स्वीकार भी करना है। और उस समय पर जब पूरी दुनिया के अंदर ही नहीं, हर जगह पर, यानी कि भारत के अंदर भी, भारत के बाहर भी, हर जगह पर इस बात को प्रचारित करने का प्रयास किया जाएगा। देखिए, अशुभ मुहूर्त था, हमने कहा था, अब ऐसा हो रहा है, अब भुगतिए आप, हमने तो पहले ही कहा था। और यहाँ आपकी आस्था भी डगमगाएगी, आपका विश्वास भी उन लोगों के प्रति बढ़ने लगेगा। बात तो उन्होंने सही गई थी, लेकिन उसके पीछे का मर्म क्या है, उसके पीछे की घटना का कारण क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों ऐसा होना था और उसके लिए वो कैसे हमारे सत्य को भी धूमिल करने का प्रयास करेंगे, ये सारी बातें मैंने आपके सामने एक एक शब्द के माध्यम से सटीक तरीके से आप लोगों के सामने रखी है। इस वीडियो को आप जिसको भी भेजना चाहें भेज दीजिए। भविष्य में ये वीडियो आप लोगों की आँखों को खोलने का काम करेगा, आपको सत्य को परखने और समझने के लिए ये वीडियो आपकी बहुत बड़ी मदद करेगा और ये बहुत महत्वपूर्ण था, इसीलिए मैंने बहुत स्पष्ट शब्दों में बात रखी है, क्योंकि यहाँ पर कुछ बात ऐसी होती है जिन्हें घुमा फिरा के या संकेत रूप में नहीं कहा जा सकता। स्पष्ट बोलना उस समय की हमारे लिए बाध्यता होती है और वही काम मैं कर रहा हूं। बहुत स्पष्ट शब्दों में आपके सामने बात रख रहा हूं। भविष्य के अंदर इस चीज को लेकर के एक बहुत बड़ा दुष्प्रचार अवश्य किया जाएगा और उस समय हमें सावधान रहना है। उम्मीद करता हूं मेरा वीडियो आपको भविष्य की उन घटनाओं से बचने के लिए प्रेरित भी करेगा, आपको मार्गदर्शन भी देगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत, जय सनातन धर्म की।